Hi friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उन मेडिसिन के बारे में जो कि नेचुरली बिना किसी साइड इफेक्ट के आपकी बेली फैट की प्रॉब्लम को यानी कि तोंद बढ़ने की प्रॉब्लम को नेचुरली बिना किसी साइड इफेक्ट के ठीक करती है। मॉडर्न मेडिसिन के अंदर में, एलोपैथी के अंदर में नो डाउट ऐसी बहुत सारी मेडिसिन हैं, बहुत सारी सर्जरीज हैं जो कि आपकी बेली फैट को रिड्यूस तो करती है, लेकिन लॉन्ग रन में जाके इसका काफ़ी ज़्यादा साइड इफेक्ट भी देखने को मिलता है। इसलिए फ्रेंड्स, जो भी मेडिसिन मैं आज आपको बताऊं उसको आप जरूर नोट डाउन कर लेना। तो फ्रेंड्स, बेली फैट इंक्रीज होने के क्या रीजन होते हैं? आप जनरली देखते हैं कि आजकल के सिनेरियो में हम में से हर तीसरे आदमी को बेली फैट देखने को मिल जाता है और इवन हम लोग आपस में ही लेग पुलिंग करते हैं बेली फैट को लेकर। तो फ्रेंड्स, जो one of the main cause है वो डेफिनेटली है sedentary lifestyle, unhealthy lifestyle, unhealthy eating habits. क्योंकि फ्रेंड्स, अगर हमारी डाइट अनहेल्दी होगी, हमारी लाइफस्टाइल सीडेंटरी होगी जिसमें कि लैक ऑफ एक्सरसाइज होगी, तो बेली फैट की जो इंसिडेंस है वो डेफिनेटली बढ़ेंगे। इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आप एक्सरसाइज जरूर करिए और आपकी डाइट के अंदर में बैलेंस न्यूट्रिएंट्स हो। बैलेंस न्यूट्रिएंट्स का मतलब ये है फ्रेंड्स, क्योंकि मैक्सिमम ये देखने को आता है कि लोगों की डाइट के अंदर में कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा होते हैं, वो प्रोटीन काफ़ी कम होता है। इसलिए अपनी डाइट के अंदर में बैलेंस न्यूट्रिएंट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ्रेंड्स कार्बोहाइड्रेट आपकी डाइट में अगर ज़्यादा होंगे तो आपका जो स्टोमक है वो एम्प्टी फील जल्दी जल्दी फील करेगा, जिसके कारण कि आपकी टेंडेंसी होएगी कि बार बार कुछ मैं खा लूँ। तो आपको अपनी डाइट के अंदर में प्रोटीन जरूर इंक्रीज कर लेनी चाहिए। कार्बोहाइड्रेट भी आपको एक सफिशिएंट यानी कि एक जो राइट अमाउंट है उस अमाउंट में ही आपको लेना चाहिए, ओवर नहीं करना चाहिए। दूसरे जो फैक्टर्स हैं फ्रेंड्स वो ये है, या तो स्मोकिंग, अल्कोहल या फिर कोई हार्मोनल डिसऑर्डर हो। हार्मोनल डिसऑर्डर मतलब कि थायराइड की प्रॉब्लम हो, पीसीओएस यानी कि पॉलीसिस्टिक ओवरियन डिजीज जो कि फीमेल्स के अंदर में देखने को मिलती है, सिमिलरली डायबिटीज मेलाइटस हो, ऐसी कंडीशन के अंदर में भी बेली फैट इंक्रीज होने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो डेफिनेटली फ्रेंड्स आपको एक appropriate treatment according to your cause लेने की जरूरत पड़ सकती है ताकि आपको जो बेली फैट है वो रिड्यूस हो सके। इसलिए फ्रेंड्स मैं आपको एक एडवाइस करूंगा, जो भी मैं आपको मेडिसिन बताऊं ऐसा आप बिल्कुल मत करना कि वो मेडिसिन आप नोट डाउन कर लेना और नोट डाउन करने के बिना किसी डॉक्टर की एडवाइस आप उन मेडिसिन को लेना स्टार्ट कर दें, क्योंकि फ्रेंड्स हर एक मेडिसिन को लेने के लिए कोई ना कोई एक स्पेसिफिक कॉज होगा जो कि आपके डॉक्टर को ही उसको फाइंड आउट करेंगे और एक अप्रोप्रिएट मेडिसिन आपको देंगे। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि ऐसी कौन कौन सी मेडिसिन है जो कि आपकी बेली फैट को रिड्यूस कर सकती है। तो सबसे पहली और मोस्ट कॉमनेस्ट मेडिसिन है जो कि आपकी डेफिनेटली चलेगी, चाहे आपकी बाकी दूसरी मेडिसिन चले या ना चले, वो मेडिसिन का नाम है फाइटोलका। अब ये जो फाइटोलका है ये मदर टिंचर फॉर्म में भी आएगी और ये फाइटोलका आपकी टैबलेट्स फॉर्म में भी आती है। ये मेडिसिन लेने का तरीका भी काफ़ी सिंपल है। अगर आप मदर टिंचर फॉर्म यानी कि लिक्विड फॉर्म में लेंगे तो पाँच से छः बूंदे आधे कप गुनगुने पानी में मिला के इसकी दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं। सिमिलरली टैबलेट्स आप इसकी फोर टू फाइव टैबलेट्स दिन में दो से तीन बार आप इसकी ले सकते हैं। ये फाइटोलका मेडिसिन आपको मिनिमम दो से तीन महीने के लिए लेनी पड़ती है।
सिमिलरली फ्रेंड्स, जिन बच्चों के अंदर में बेली फैट होने की टेंडेंसी काफ़ी ज़्यादा होती है, जिन बच्चों के अंदर में फैट एक्युमुलेशन होने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, उनके लिए कैल्केरिया मेडिसिन काफ़ी अच्छी साबित होती है। ये मेडिसिन भी लिक्विड फॉर्म या फिर आप इसको ग्लोबल फॉर्म्स में भी बच्चों को दे सकते हैं। ये मेडिसिन लेने का भी तरीका काफ़ी सिंपल है। ये मेडिसिन तीन से चार बूंदे आपको आधे कप गुनगुने पानी या फिर आप डायरेक्ट टंग के ऊपर भी बच्चे की दे सकते हैं, क्योंकि ये जो मेडिसिन है ये मदर टिंचर फॉर्म में नहीं आती, ये मेडिसिन मोस्टली डाइल्यूशन फॉर्म में आएगी। बात करते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की। नेक्स्ट मेडिसिन है फुकस। फुकस वेस्कुलरिस एक ऐसी मेडिसिन है फ्रेंड, अगर आपको डायबिटीज है या कोई आपको हार्मोनल डिसऑर्डर्स हैं तो डेफिनेटली ये मेडिसिन आपको काफ़ी हेल्प आउट कर सकती है आपके बेली फैट को रिड्यूस करने के लिए। ये मेडिसिन भी लिक्विड फॉर्म में आती है और ये मेडिसिन आप चार से पाँच बूंदे डायरेक्ट टंग पे भी ले सकते हैं, क्योंकि ये भी डाइल्यूशन में आती है, या फिर आधे कप गुनगुने पानी में मिला के आप इसको ले सकते हैं। अब बात करते हैं लास्ट मेडिसिन की। लास्ट मेडिसिन का नाम है थायराइड। जी हाँ फ्रेंड्स, थायराइड एक होम्योपैथिक मेडिसिन भी आती है। ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है आपके बेली फैट को रिड्यूस करने में, स्पेशली अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है। और कुछ केसेस में देखने को आता है कि अगर आपको कैंसर स्टेजेस है, यानी कि कैंसर है जिसके कारण कि आपको बेली फैट आपका इंक्रीज हो रहा है, तो उस कंडीशन में भी थायराइड मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा कारगर सिद्ध होती है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने काफ़ी ब्रीफ में आपको इन मेडिसिन के बारे में बताया, क्योंकि अगर मैं एक एक मेडिसिन को काफ़ी डिटेल में बताने लग गया तो ये वीडियो कम से कम दो से तीन घंटे की आराम से बन जाएगी। एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, हमारा जो बेली फैट होता है उसको हम लोग दो कैटेगरी में बांटते हैं, यानी कि या तो वो फैट विसरल होगा या फिर वो फैट सबकुटेनियस होगा। विसरल मतलब कि ऑर्गन के ऊपर फैट जमा होगा या फिर ऑर्गन के सराउंडिंग टिश्यूज में फैट जमा होगा, जो कि अगर मैं कंपेयर करूं सबकुटेनियस डिपोजिशन ऑफ फैट से तो उससे वो काफी ज्यादा हार्मफुल साबित होता है। तो ऐसी कंडीशन के लिए जो मेडिसिन हैं वो डेफिनेटली काफी चीजों को कंसिडर करके दी जाती है। और अगर वो केवल सबकुटेनियस डिपोजिशन ऑफ फैट है तो डेफिनेटली वो अगर आप अपनी लाइफस्टाइल को थोड़ा मॉडिफाई करेंगे और एक्सरसाइज करेंगे आप साथ ही साथ में, और कुछ ये मेडिसिन आप अगर साथ में लेंगे तो डेफिनेटली उसको कंट्रोल कर पाना काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है अगर मैं कंपेयर करूँ विसरल फैट डिपोजिशन से। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने आज आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश की है वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल साबित होगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। And if you want to support me then please subscribe my channel. Thank you friends.